दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम बात करेंगे कंपाउंडिंग के बारे में, cagrkyahai। एक सज्जन ने हमसे पूछा हुआ तो हमने कहा चलो इसी पे आज वीडियो बनाते हैं। साथ ही हम देखेंगे किस प्रकार से आपका स्टॉक काम करता है। बहुत सारे लोग समझते नहीं हैं और कभी-कभी लॉस बुक कर लेते हैं या बहुत जल्द जो है एग्जिट करके निकल जाते हैं और एग्जिट करते ही उनको जो है मुनाफा की जगह वहाँ पे नुकसान ही होता है या पैसा नहीं बन पाता है। यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ वर्क करती है, एक तो अच्छी कंपनी का आपका चुनाव, आपका अनुभव, दूसरा आपका पेशेंस। तो उसी पे आज हम चर्चा करेंगे। साथ ही किस प्रकार की कंपनियाँ डिविडेंड के लिए अच्छी हो सकती हैं, साथ ही म्यूचुअल फंड्स कितना रिटर्न हमें लॉन्ग टर्म में दे सकते हैं, तो इन सब पे भी चर्चा करेंगे। तो कंप्लीट यहाँ पे जो है आपको हम बताएंगे कि किस प्रकार से कंपाउंडिंग की ताकत के तहत आप अच्छा पैसा मार्केट से बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे शुरुआत करते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि इस लेवल पे आपने मान लीजिए सौ रुपये के प्राइस पे कोई स्टॉक एक ख़रीदा और जैसे ही आपने ख़रीदा धीरे धीरे वो नीचे आया गिरते गिरते और यहाँ पे पहुँच गया पचास रुपये, ठीक है, फिफ्टी रुपीज़, आधा हो गया आपका पैसा, आधा हो गया। अब आप चिंतित हो गए, आप टेंशन में आ गए, आप फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं कि क्या हो गया, जैसे ही मैंने कंपनी में पैसा डाला कुछ दिन बाद वो नीचे आके मेरा पैसा आधा रह गया। अब आपकी जो मनोस्थिति है बहुत ही ख़राब हो जाती, मतलब आप व्याकुल हो जाते हैं। खैर, फिर आपने जो है ये सोचा कि मेरा भाव आ जाएगा ना तो मैं निकल जाऊंगा, लॉस नहीं बुक करूंगा। आपने ये समझदारी का परिचय दिया क्योंकि कंपनी आपने अच्छी चुनी हुई थी। धीरे धीरे कुछ दिनों के बाद, मान लीजिए कि छः महीने के बाद यहाँ पे करीब इस पीरियड को एक साल हो गए और आपका बाइंग प्राइस पे आ गया, फिर से वो सौ रुपये का स्टॉक प्राइस हो गया। आपको लगा वाह मज़ा आ गया, बाउंस बैक हो गया, रिकवरी कर लिया। अब आपने सोचा कि फंडामेंटल तो अच्छे हैं, रिजल्ट्स भी अच्छे आ रहे हैं, क्यों ना कुछ दिन और प्रतीक्षा कर ली जाए, कुछ प्रॉफिट लेके निकला जाए। इसके बाद वो आपका पैसा करीब डबल हो गया। छः महीने बाद डबल हुआ। आपको लगा कि निकले ना निकले, निकले कि ना निकले, हंड्रेड परसेंट हो गया मेरा पैसा प्रॉफिट में। आपने सोचा और प्रतीक्षा की जाए। उसके बाद आपने और वेट किया और ये जो है स्टॉक प्राइस हो गया तीन सौ रुपये का। आपको टू हंड्रेड परसेंट का रिटर्न यहाँ पे मिल रहा है। अब आपको लगता है कि मज़ा आ गया, दो सौ परसेंट का रिटर्न। अब आपने यहाँ भी प्रॉफिट बुक करने की नहीं सोची, ठीक है। अब हुआ क्या कि सीधे थोड़े दिन बाद धीरे धीरे गिरते गिरते आपको लगा नहीं वो अभी थोड़ा गिरा है फिर से ऊपर आ जाएगा, काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, काफ़ी अच्छी ईपीएस ग्रोथ भी है। और धीरे धीरे गिरते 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 फिर वहीं पे आ गया और इस बीच में आप तड़पते रहे, आप बेच भी नहीं पाए और सौ रुपये का फिर हो गया। यानी कि करीब तीन साढ़े तीन साल बाद आप जहां थे वहीं पे फिर आके वो स्टॉक खड़ा हो गया।
आपका जो बाइंग प्राइस था, आप यहाँ पे एक्सट्रीमली फ्रस्ट्रेटेड हो गए कि ये क्या हो गया, ये कैसा मार्केट है, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा, बकवास है, जो भी रहा आपने खूब कोसा। उसके पश्चात फिर भी आपने बेचा नहीं कि चलो अभी मैं अपने इतने दिन प्रतीक्षा किया, अब अपने भाव पे तो निकल नहीं सकता क्योंकि काफ़ी पीरियड हो गया, तीन साढ़े तीन साल के आसपास आप बने रहे। इसके बाद क्या होता है, फिर से तेज़ी आती है, धीरे धीरे ये ऊपर चढ़ना शुरू करता है और चढ़ते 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 यहाँ पे आके 400 पे आ जाता है। आपको लगा वाह, पे 300% में दिखाई दे रहा है। आपने और प्रतीक्षा की, आपका स्टॉक प्राइस यहाँ आ गया। आपको अब यहाँ पे 500% यानी कि 500 का यहाँ पे स्टॉक प्राइस हो गया, यानी कि आपको 400% का रिटर्न मिल रहा है। आपका 100 रुपया 500 हो गया। तो जो ये आपने 5 सालों में ज़िंदगी जी, तनावपूर्ण ज़िंदगी जी, आप बने रहे, आप निकले नहीं, आपने बेचा नहीं, आपको कंपनी पे भरोसा था, कंपनी आपको बढ़िया लगी, कंपनी भी लगातार ग्रोथ कर रही थी, तो उस तरीके से अगर देखा जाए तो ये जो सीधे आता है, जैसे कि आपका मान लीजिए परचेस प्राइस सौ रुपये था, आपका सेल प्राइस यानी करंट मार्केट प्राइस दिखा रहा पाँच सौ रुपया पाँच साल के अंदर में, तो आपको जो सी ए जी आर प्राप्त हो रहा है वो प्राप्त हो रहा है 37.97%। इसको बोलते हैं कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट। भले ही आपको यहाँ पे 400% रिटर्न मिल रहा है, आपका सौ रुपया और 400 अलग से बन गए, लेकिन चूंकि ये जो पीरियड रहा इस बीच में किसी साल यहाँ पे रहा आपको लॉस था, किसी साल फिर जो आप जहाँ खड़े थे वहाँ पे आ गया, तो ओवरऑल इन पाँच वर्षों में आपको किस प्रकार से जो एनुअलाइज रिटर्न कितना मिला वो मिला 37.97%। ये हो गया C A G R, compound annual growth rate. ठीक है, तो इस तरीके से सी ए जी आर वर्क करता है। तो किसी साल नहीं चला, किसी साल चला, किसी साल ज़बरदस्त रिटर्न दिए। फाइनली जब आप एग्जिट कर रहे हैं उस समय कितने वर्षों में कितने परसेंट आपको रिटर्न मिल रहे हैं, आशा कि आप समझ गए हैं। इसी प्रकार से ये जो चार्ट है बजाज Finance का है, कहीं ना कहीं उससे मिलता जुलता है। जैसे 2018 में देखेंगे तो करीब 2000 रुपए की प्राइस पे यहाँ पे दिखा रहा, ऊपर थोड़ा सा चढ़ा, फिर यहाँ पे गिरा कुछ दिनों बाद, फिर 2019 में फिर यहाँ पे आ गया जहाँ पे आपने ख़रीदा था, फिर यहाँ पे थोड़ा थोड़ा चढ़ा, फिर यहाँ पे 2020 के पीक पे जब कोविड के पहले यहाँ पे चढ़ गया, करीब कुछ कम नहीं तो 5000 टच होने वाला था। लेकिन फिर अब सोचिए कि 18, 19, 20 तीसरे सालों में करीब गिर के फिर ये अट्ठारह सौ को हो, अट्ठारह सौ का हो गया, यानी कि जहाँ से आप शुरू से 2000 से उससे भी नीचे हो गया तीसरे साल में। आपका पूरा धैर्य जो है जवाब दे गया। खैर कोविड था, मार्केट ही क्रैश हो गई थी। इसके बाद जो चला धीरे धीरे ऊपर चलता गया, आठ हज़ार का जो हाई बनाया तो ये 2021 के अक्टूबर नवंबर के आसपास, ठीक है। तो यानी कि जो इन्वेस्टेड रहा 2000 की प्राइस पे, उसको यहाँ पे 400 परसेंट रिटर्न मिल रहे हैं। उसका 2000 रुपया 8000 हो गया। इस तरीके से फिर ये गिरा, देखा जाए तो फिर साढ़े पाँच हज़ार के आसपास आ गया, फिर ये भागा, फिर गिरा छः हज़ार के आसपास, पचपन सौ के आसपास, फिर भागा, अभी जो चल रहा है सड़सठ सौ के आसपास। तो इस तरीके से वर्क करता है शेयर बाज़ार में। जो भी अच्छी कंपनियां हैं, जो भी कोई निवेश करके बैठा हुआ है, चुपचाप बैठे रहे, बस कंपनी को देखता रहे किस प्रकार की परफॉर्मेंस है, तो निसंदेह एक लंबी अवधि में अच्छा कंपाउंडिंग का उसको फ़ायदा मिलता है, बढ़िया पैसा बना लेता है। एक ये समझदारी हो गई कि कंपाउंडिंग किस प्रकार से वर्क करता है, वो आप बखूबी समझ गए किसी स्टॉक में। दूसरा, और भी कई तरीके हैं शेयर बाज़ार से जो है रेगुलर इनकम करने के लिए। बहुत सारे लोग फोकस करते हैं DividendIncome को लेके, बट मैं उनको कहना चाहूँगा कि डिविडेंड वाली जो प्योर कंपनियाँ होती हैं, जैसे कि हम पहले भी कई दफ़ा चर्चा कर चुके हैं, हमारे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। अभी की बात करें तो मेरा ऐसा सुझाव है कि डिविडेंड को लेके आप कुछ वैसी कंपनियां चुनें जैसे आईटी सॉफ्टवेयर की हो गई, कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी की हो गई जो आपको ग्रोथ भी दे, यानी आपका पैसा बढ़े भी और आपको डिविडेंड भी देता रहे। तो आठ दस साल बाद, बारह साल बाद आपको डिविडेंड भी बढ़िया मिलता रहे। जैसे टीसीएस का कुछ फाइनेंशियल है दस वर्षों का, देखिए top line and bottom line, यहाँ ठीक दस साल पहले अड़तालीस हज़ार के आसपास इसका टोटल जो है सिर्फ रेवेन्यू होता था, जो भी बिजनेस आता था सेल्स वगैरह से। आज उसका प्रॉफिट ही प्रॉफिट हो रहा है बयालीस हज़ार के आसपास, ठीक है। तो जाहिर सी बात है ये कंपनी कमाऊ कंपनी है, आपको हर साल डिविडेंड बढ़ाती गई और आज तो स्थिति ऐसी है कि चारों क्वार्टर में डिविडेंड देती है। तो जिन्होंने दस साल पहले इस कंपनी को लेना शुरू किया होगा उनको बोनस के माध्यम से या स्प्लिट हुई होगी तो उसके माध्यम से क्वांटिटीज़ भी बढ़ती हैं और जिस प्रकार से मुनाफा बढ़ता जाता है तो पे आउट भी डिविडेंड का बढ़ाते जाते हैं। तो इस तरीके से आपको डिविडेंड भी अच्छा मिलता रहता है। तो एक रेगुलर इनकम भी हो गई, डिपेंड करता है आपके पास कितनी क्वांटिटीज़ हैं। तो इस तरीके कंपनी का चुनाव करें, यानी कि जो कंपनी आज छोटी है लेकिन बहुत बड़ी रिस्क की कंपनी ना चुने, देख लें कि फंडामेंटल कैसे हैं, ठोस कंपनी है कि नहीं, किस प्रकार का बिजनेस है, कहाँ कहाँ बिजनेस किन किन कंपनियों को सर्विसेज देती हैं, उस तरीके की कंपनी चुनेंगे तो इस तरीके का आपको लाभ मिलेगा। एक समय के बाद टीसीएस जैसे ये बड़ा वृक्ष बन जाएगा तो इनकी जड़ें बहुत मजबूत हो जाएंगी, तो ये गिरेंगे नहीं। अभी छोटे में देखिए इनकी जड़ें ना कमज़ोर हैं, तो हवा आंधी तूफान आएंगे तो इस चीज़ का रिस्क रहता है।
कि कम ये टूट भी सकता है, मुरझा भी सकता है, सूख भी सकता है, लेकिन इतना बेस बन जाने के बाद एक वृक्ष जो है बढ़िया बन जाता है और फिर वो गिरता मुरझाता नहीं है, कंसिस्टेंट कंसिस्टेंट जो है आपको लाभ देता रहता है। अब रही बात म्यूचुअल फंड्स की। देखिए म्यूचुअल फंड्स में मेरा ऐसा मानना है कि अगर आपका लंबा टाइम है सात से दस साल के मध्य में, तो 20 से 25 परसेंट जो है आपको स्मॉल कैप दे ही देगा। स्मॉल कैप फंड्स की बात कर रहा हूँ, कोई भी अच्छी एएमसी का आप चुन सकते हैं। अगर 26 परसेंट हम यहाँ पे कर देते हैं और 10 साल का अगर टेन्योर है हमारा, तो यहाँ पे आपका पैसा जो भी लगाया आपने, मान लीजिए सौ रुपये लगाया, तो वो हो जाएगा करीब थाउजेंड रुपीज़, यानी कि 26 परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से करीब करीब आपका पैसा 10 गुना हो जाता है। ये म्यूचुअल फंड्स की ताकत है। तो मुझे ऐसा लगता है कि 15 से 20 परसेंट जो है म्यूचुअल फंड्स आराम से दे सकते हैं आज के समय में, जब आज की गिरावट में है, तो उस चीज़ को लेके आप फोकस्ड रहें। अगर आपको लगता है कि स्टॉक से हमको डर लगता है, या आप अपने पोर्टफोलियो को बैलेंस भी कर सकते हैं, कुछ पोर्शन जो है आप म्यूचुअल फंड्स का हिस्सा रख सकते हैं, करीब करीब अगर बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है आपको तो आप 25 से 30 परसेंट जो है एक्सपोजर रख सकते हैं। उसके पश्चात आप इक्विटीज़ में जैसे कि आप small cap, mid cap, large cap, तीनों प्रकार की कंपनियां रख सकते हैं अच्छे फंडामेंटल्स की। तो ये था दोस्तों आज कंपाउंडिंग को लेके हमारा वीडियो। और भी अगर आपको कुछ पूछना हो या आपको अभी भी कंपाउंडिंग के बारे में बहुत चीज़ें क्लियर ना हो तो आप ज़रूर उसको जो है कमेंट बॉक्स में रखिएगा। Thank you for watching this video friends.